Makar Rashi वालों का आज का दिन यानी कि 24 December 2020 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 24 December 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है दसवीं, नक्षत्र है अश्वनी, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है गुरुवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के ग्यारह मिनट में, सूर्य अस्त का समय है पाँच बज के तीस मिनट में। आज का दिन काल है दस घंटे उन्नीस मिनट तेईस सेकेंड का। महीना है मार्गशीर्ष। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बजे पीएम से बारह बज के इकतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है दस बज के सैंतीस मिनट एएम से ग्यारह बज के उन्नीस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है एक बज के अड़तीस मिनट पीएम से दो बज के पचपन मिनट पीएम तक। दिशा शूल है दक्षिण दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक आने वाले समय से पहले बीमार थे, अगर आपका स्वास्थ्य आपका साथ नहीं दे रहा था तो आने वाले समय के दौरान आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है।
दोस्तों, आने वाले समय के दौरान अगर आप किसी भी व्यक्ति के साथ धन संपत्ति का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो लेन देन करने से पहले सामने वाले व्यक्ति के बारे में आपको सारी बातें पता करनी होगी। सारी बातें पता करने के बाद ही आप धन संपत्ति का लेन देन करें, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। आने वाले समय के दौरान आपके पारिवारिक जीवन में आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और इस कारण से आने वाले समय के दौरान आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको मानसिक हिंसा से बचना होगा। भगवान में आपको विश्वास रखना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर और सफ़ेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। तो यही था आपके आने वाले समय का Rashifal. तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे।